नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज हम तथ्य संकलन की विधियों पर चर्चा करेंगे कि तथ्य संकलन है वो हम किस प्रकार से कर सकते हैं। हमने अपना रिसर्च का टॉपिक चयन कर लिया होगा आपने मन के अंदर, हमने हाइपोथेसिस बना ली है, रिसर्च डिजाइन बना ली है, उसकी टेस्टिंग भी कर ली है। अब असली कार्य शुरू होता है तथ्यों को संकलित करना। तो आज हम तथ्य संकलन की प्रथम विधि अवलोकन, Observation पे चर्चा करेंगे। आज इस क्लास में हम संपूर्ण अवलोकन के जितने भी टॉपिक्स बनते हैं और जितने भी संभावित प्रश्न आ सकते हैं उन पे चर्चा करने वाले हैं। अर्थ, परिभाषा, इसकी विशेषताएं, प्रकार, प्रकारों में अंतर, गुण एवं दोष, महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, इन पे चर्चा करने वाले हैं। तो देखो, अवलोकन, Observation तो हम सभी करते हैं। अभी आप Observation ही तो कर रहे हो, तो फिर इस Observation में, इस अवलोकन में अंतर क्या है? तो ये पहले मैं थोड़ा सा इसका बता दूं, उसके बाद में हम चर्चा करेंगे कि जो हम अवलोकन करते हैं और जो सामाजिक अनुसंधान में अवलोकन करते हैं उसमें अंतर क्या होता है। तो ये अवलोकन है तथ्य संकलन की सबसे प्राचीन एवं प्रथम विधि है, प्राचीनतम विधि है। और इसलिए मोजर ने, सी ए मोजर ने, सी ए मोजर ने इसको क्या कहा है? शास्त्रीय पद्धति का है। क्या कहा है? वैज्ञानिक अनुसंधान की शास्त्रीय पद्धति, क्लासिकल मेथड इसको कहा है। अगर हम इसके शाब्दिक अर्थ की बात करें तो आप जानती होंगे कि Observation है वो अंग्रेजी का शब्द है और जिसका हिंदी अनुवाद हम अवलोकन पढ़ते हैं। इसको हम देखना, प्रेक्षण, अवलोकन, निरीक्षण कई नामों से जानते हैं। अब ये देखना है, ये अवलोकन करना है, निरीक्षण करना है, तो फिर जो हम रोज करते हैं, अभी आप कर रहे हो, मैं कर रहा हूं, ये क्या है? यानी सामान्य देखना और इस अवलोकन में अंतर क्या है? अंतर ये है कि किसी भी घटना, किसी भी वस्तु को व्यवस्थित एवं सूक्ष्म रूप से, व्यवस्थित एवं सूक्ष्म रूप से देखने, परखने और आलेखन की विधि। आलेखन यानी उसको नोट करना साथ में। जब हम करते हैं तो उसको नोट नहीं करते हैं और हमारा कोई उद्देश्य नहीं होता है। इसका क्या होता है? ये एक उद्देश्यपूर्ण, व्यवस्थित और सूक्ष्म यानी गहराई से उस चीज को देखना होता है। ऐसा साधारण तौर पे देखना नहीं होता है। जैसे अभी आप कोई वीडियोस देखते हो तो ये आपका देखना हो गया। अगर आप तुलना करोगे किसी के साथ, जैसे अगर मेरी तुलना आपको चार पांच प्लेटफॉर्म और देखे होंगे आपने जो sociology को पढ़ाते हैं, तो अगर आप उनमें फिर तुलना करके व्यवस्थित रूप से देखोगे कि किसने क्या कंटेंट दिया है, किसने क्या कंटेंट दिया है, तो फिर वो क्या होगा, वो ये सामाजिक अनुसंधान वाला अवलोकन होगा, सामान्य अवलोकन, सामान्य देखना नहीं होगा।
तो जब किसी विशेष उद्देश्य से सामाजिक अनुसंधान के लिए किसी घटना या वस्तु से संबंधित व्यवस्थित एवं सूक्ष्म अध्ययन, उसकी जांच परख की जाती है, उसका आलेखन किया जाता है, तो इस विधि को अवलोकन कहते हैं। ये एक भौतिक के साथ साथ एक मानसिक क्रिया भी है, इसमें मानसिक क्रिया भी होती है, हमें पूरा सजग रहना पड़ता है। हम सामान्य तौर पे देखते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि हम देख रहे होते हैं लेकिन बाद में हमें पता ही नहीं होता है। जैसे कि कई बार ऐसा होता है कि जब हम कोई पेज पढ़ रहे होते हैं, कोई पृष्ठ पे कुछ चीजें पढ़ रहे होते हैं और बाद में देखते हैं कि उसमें से क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा हमें याद ही नहीं रहा, क्योंकि उस समय हम मानसिक रूप से कुछ और सोच रहे थे, देख जरूर रहे थे लेकिन मानसिक रूप से कुछ और सोच रहे थे, तो वो अवलोकन की श्रेणी में नहीं आएगा। अब अवलोकन कितना महत्वपूर्ण है इसके बारे में एक कथन है गुड्डे एवं हार्ट का। गुडे एवं हार्ट ने क्या कहा है कि विज्ञान साइंस अवलोकन से प्रारंभ होती है, विज्ञान अवलोकन से प्रारंभ होता है तथा उसे अंतिम वैधता के लिए अवलोकन पर ही आना पड़ता है। यानी तथ्य लेने के लिए वो अवलोकन ही होता है, चाहे अनुसूची हो, चाहे इंटरव्यू हो या डायरेक्ट अवलोकन हो। तो सबसे पहले शुरुआत यहीं से होती है। जब हम अध्ययन विषय का चयन करते हैं तो हम अपने अवलोकन से उस चीज को करते हैं और अंत में जब हम निष्कर्ष प्रस्तुत करते हैं, विश्लेषण करते हैं, तब भी हमें अवलोकन का सहारा लेना पड़ता है। तो ये कथन बार-बार परीक्षा में पूछा गया है। ये कथन किनका है? गुडे एवं हार्ट का है, दोनों का है। गुडे ने कह दिया कि प्रारंभ करना और हार्ट ने कह दिया समाप्त करना। इसको थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछ लिया जाता है, लेकिन कथन इसका यही होगा कि प्रारंभ भी यहीं से है और अंत भी यहीं से है, यानी निष्कर्ष के लिए वापस अवलोकन पे लौटना होता है। अब प्रश्न जो बनते हैं वो बनते हैं कि किसने अवलोकन विधि का प्रयोग किया। प्रश्न आएगा निम्नलिखित में से किसने अवलोकन का प्रयोग किया, सहभागी अवलोकन का प्रयोग किया, असहभागी। तो कुछ विशेष जो विशेष प्रसिद्ध रहे हैं अवलोकन वो ये है, वाहिट ने street corner society, street corner society New York के शहर के अंदर सहभागी अवलोकन किया। मेलोवंस्की ने ट्रोबियांडा द्वीप का अध्ययन है वो सहभागी अवलोकन से किया। ये सबसे महत्वपूर्ण है। ये मेलोवंस्की का यहीं से ऐसा माना जाता है, इसको फील्ड वर्क भी कह सकते हैं सहभागी अवलोकन को। तो ये सबसे महत्वपूर्ण है मेलोवंस्की ने, जिसको इन्होंने ट्रोबियाडा द्वीप समूह का अध्ययन किया था, क्योंकि ये कक्षा 11 की एनसीईआरटी में दिया हुआ है तो वहां से प्रश्न उठाते हैं तो मेलोवंस्की का जरूर उठाएंगे। इसके अलावा लिंड का मिडल टाउन का जो अध्ययन था वो भी अवलोकन पर आधारित है। फरथ का, टिकोपिया का जो अध्ययन है वो भी इस पे आधारित है। बार्नर एवं लंट का याकी सिटी, यांकी सिटी का जो अध्ययन है वो भी अवलोकन पर आधारित है। चार्ल्स बूथ ने लंदन के श्रमिकों का अध्ययन किया अवलोकन विधि से। जॉन हावर्ड ने इंग्लैंड में जेलों के अंदर कैदियों का अध्ययन किया इस विधि से। एंडरसन ने होबो संस्कृति का अध्ययन किया। रेडफील्ड ब्राउन ने अंडमान द्वीप समूह, अंडमान आइलैंड्स का अध्ययन किया सहभागी या अर्ध सहभागी अवलोकन से। भारत में भी बहुत सारे अवलोकन हुए हैं। इसकी प्रारंभ है, इसका प्रारंभ करने का श्रेय किसको जाता है? एम एन श्रीनिवास को जाता है। दुनिया के अंदर मेलोवंस्की को जाता है और भारत के अंदर एम एन श्रीनिवास को जाता है। तो हम भारत को, भारत में मेलोवंस्की का जो उत्तराधिकारी है वो किसको कह सकते हैं? एम एन श्रीनिवास को कह सकते हैं। उन्होंने रामपुरा गांव का अध्ययन किया। आंद्रे बितई ने तमिलनाडु के तंजौर जिले के श्रीपुरम गांव का अध्ययन है वो अवलोकन विधि से किया है। तो ये जो मैंने जितने बताए हैं वो आपको याद होने चाहिए, यहां से प्रश्न बनेंगे ही बनेंगे। और सामूहिक व्यवहार के अध्ययन की ये सर्वोत्तम विधि है। यानी अगर सामूहिक व्यवहार का अध्ययन करना है, अगर प्रश्न आ जाए कि तथ्य संकलित, सामूहिक व्यवहार से संबंधित तथ्य संकलित करने हैं तो सबसे अच्छी विधि कौन सी है, तो कौन सी है? अवलोकन सामूहिक व्यवहार का। व्यक्तिगत तो हम अनुसूचित से कर सकते हैं, इंटरव्यू से कर सकते हैं, प्रश्नावली से कर सकते हैं, व्यक्तिगत अध्ययन पद्धति से कर सकते हैं, लेकिन सामूहिक नहीं होता है। बड़े पैमाने पे सामूहिक अगर अध्ययन करना है, व्यवहार का अध्ययन करना है, तो वो अवलोकन विधि से ही संभव है। अब क्या है कि हम अवलोकन के द्वारा किस प्रकार के अध्ययन है वो कर सकते हैं, जैसे कि पारिवारिक झगड़े हैं, उनकी बारंबारता, किसको किस बात पे झगड़ा होता है, सामाजिक व्यवहार का हम अध्ययन कर सकते हैं, सामाजिक जो संबंध है उनका अध्ययन है वो हम, उनका अवलोकन है वो कर सकते हैं। और गेलर्ट ने, गेलर्ट ने कहा है कि बच्चों का अगर अध्ययन करना है तो उसमें भी अवलोकन सबसे अच्छी विधि है। क्या है? अवलोकन है वो सबसे अच्छी विधि है। अब है कि अवलोकन किसे कहते हैं, अवलोकन किसे कहते हैं? तो ये बार-बार जो ट्रेन की आवाज आती है, पूछ रहे थे कि ट्रेन की आवाज कैसे आती है, तो बिल्कुल जो ये स्टूडियो है हमारा वो रेलवे स्टेशन के पास में है, इसलिए बार-बार आपको ट्रेन की आवाज हर वीडियो के अंदर दिखाई, सुनाई दे जाती है। अवलोकन की परिभाषाएं भी, अवलोकन की परिभाषा से भी प्रश्न आते हैं। पीवी यंग ने क्या कहा? पीवी यंग ने कहा है कि अवलोकन स्वाभाविक घटना को घटित होते समय नेत्रों द्वारा, अवलोकन स्वाभाविक घटना। स्वाभाविक घटना कौन सी होती है? जो हम अपने आप करते हैं। लेकिन कुछ अवलोकन की सीमाएं भी है, उन पे भी चर्चा करेंगे कि जब अवलोकन हम कर रहे होते हैं तब ये स्वाभाविक घटना नहीं रह जाती है। जैसे कि आप कहीं चल रहे हो, अपनी मस्ती में चलते हो, तो वो स्वाभाविक चीज है। लेकिन जब आपको पता चले कि 10-20 लोग, 50 लोग मेरे को देख रहे हैं, तो हमारी क्या है कि जो चाल है वो तुरंत बदल जाती है, यानी वो स्वाभाविकता उसमें खत्म हो जाती है। जैसे कि घर में पति पत्नी आपस में जो भी संबंध रखते हैं, जैसे भी है, वो क्या है, स्वाभाविक संबंध होते हैं। लेकिन जैसे ही कोई मेहमान आता है तो वो संबंध क्या होते हैं, बदल जाते हैं। तो यानी स्वाभाविक घटना का घटित होते समय, घटित होते समय नेत्रों द्वारा सुव्यवस्थित एवं उद्देश्यपूर्ण अध्ययन है। पीवी यंग ने कहा है, यहां पे इन्होंने एक ही ज्ञानेंद्रिय का प्रयोग किया है, किसका? नेत्रों के द्वारा सुव्यवस्थित एवं उद्देश्यपूर्ण अध्ययन स्वाभाविक घटनाओं का उसी क्रम में जब वो घटनाएं घटित हो रही होती है। वोल्फ ने क्या कहा कि अवलोकन वस्तुएं, वस्तुएं, घटनाओं, उनकी विशेषताओं, उनके संबंधों की अनुभव द्वारा जांच करने की प्रक्रिया। ये परिभाषा थोड़ी सी हमें इजी से याद हो जाएगी। इन्होंने वस्तुओं, घटनाओं और उनकी विशेषताओं और उनके संबंधों की जांच है वो अवलोकन में करते हैं। सी ए मोजर ने क्या कहा? सी ए मोजर ने, सी ए मोजर ने कहा कि अवलोकन वाणी एवं कानों की, कानों की अपेक्षा, वाणी एवं कानों की अपेक्षा आंखों का अधिक प्रयोग है। अब ऐसा मत समझ लेना कि वाणी और कानों का प्रयोग नहीं होता है। जब अगर किसी झगड़े का अगर हमें अध्ययन करना है तो जब हम सुनाई देंगे ना तभी तो होगा ना, यानी कानों का उपयोग तो हो रहा है लेकिन कम हो रहा है, आंखों का ज्यादा हो रहा है। तो सी ए मोजर ने वाणी और आंखों की बजाय कानों को अधिक महत्व दिया है, ये सी ए मोजर कह रहे हैं। गार्डनर ने क्या कहा है? गार्डनर ने कहा है कि अनुभव आश्रित उद्देश्यों के लिए जीवधारियों से संबंधित उनकी स्वाभाविक स्थितियों में उनके व्यवहार तथा स्थितियों का चयन, अभिलेखन एवं कोडबद्ध करना अवलोकन कहलाता है। तो ये परिभाषा थोड़ी सी विस्तृत परिभाषा है, लेकिन पीवी यंग और सी ए मोजर की जो परिभाषा है वो ज्यादातर है वो पूछी जाती है। अब है कि अवलोकन की विशेषताएं कौन सी है। जब तक अवलोकन की विशेषताएं आप नहीं देखोगे तब तक अवलोकन को समझ नहीं पाएंगे। उसके बाद हम अभी अवलोकन के प्रकार हैं उन पे चर्चा करेंगे। तो विशेषताएं क्या है? तो ये ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग है। ये क्या है? ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग है। जैसे कि मोजर साहब ने अभी कहा था कि ये नेत्रों का है वो अधिक प्रयोग है, लेकिन इसमें कान और वाणी का प्रयोग भी होता है। अगर नहीं करेंगे, अगर कोई बिल्कुल ही सुन नहीं पाएगा तो वो अवलोकन नहीं कर पाएगा। बोलते हुए सुनेगा, क्या वो बोल रहे हैं ये नहीं सुन पाएगा। ये प्राथमिक तथ्यों का संकलन है, प्राथमिक, ओनली प्राथमिक।
सेकेंडरी डेटा का अवलोकन कर सकते हैं, लेकिन अवलोकन से केवल प्राथमिक तथ्य है वो संकलित किए जा सकते हैं। ये कार्य कारण संबंधों को ज्ञात करना होता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। जब कोई दो झगड़ रहे होते हैं तो हम देख रहे हैं, उनकी बातें सुन रहे होते हैं कि ये क्यों हो रहा है, इसके कारण क्या है, फिर हम हो सकता है उनसे बातचीत करें, फिर उनको जानने का प्रयास करें। अवलोकन के बगैर तथ्य संकलित संभव ही नहीं है। अगर कोई भी विधि होगी उसका भी अवलोकन करेंगे। अनुसूची में करते हैं, प्रश्नावली में भी होता है, जब प्रश्नों को देख रहे होते हैं ना तो अवलोकन कर रहे होते हैं हम कि क्या उन्होंने लिखा है। ये अनुभविक अध्ययन है, अनुभव के आधार पे है। ये घटनाओं का गुणात्मक व्याख्या है, लेकिन साथ साथ में संख्यात्मक भी है, गुणात्मक भी है और परिमाणात्मक भी है। ये क्योंकि अलग अलग प्रकार है अवलोकन के, इसलिए दोनों प्रकार के तथ्य इसे जुटाए जा सकते हैं। ये स्वाभाविक परिस्थितियों में ही किया जा सकता है और ये प्रत्यक्ष विधि है। ये क्या है? अध्ययन की प्रत्यक्ष विधि है। अप्रत्यक्ष विधि कौन सी होती है? अंतर्वस्तु विश्लेषण। तो ये प्रत्यक्ष विधि है, घटनाओं को प्रत्यक्ष घटित हुए इसमें हम देखते हैं, तो ये सबसे अधिक प्रत्यक्ष है, तो यही है। ये सूक्ष्म है, गहन है, उद्देश्यपूर्ण है और ये अन्य पद्धतियों में भी इसका प्रयोग होता है। अवलोक जब हम इंटरव्यू ले रहे होते हैं तब इसका प्रयोग है वो होता है मुख्य रूप से कि कहीं वो झूठ तो नहीं बोल रहा है, या अनुसूची जब भरते हैं तो वो कहीं झूठ तो नहीं बोल रहा है। अब क्या है avloakan ke prakar. अवलोकन कितने प्रकार के होते हैं? तो अवलोकन को बड़े बड़े रूप में हम तीन भागों में बांटते हैं, एक, दो और तीन। बड़े बड़े तीन भागों में अवलोकन को बांटते हैं। अनियंत्रित अवलोकन, अनकंट्रोल्ड, नियंत्रण नहीं है, यानी जो घटनाएं घटित हो रही है वे हो रही है, अपने उसको नियंत्रित नहीं कर रहे होते। तो इसके भी तीन प्रकार होते हैं, सहभागी, असहभागी और अर्ध सहभागी। सहभागी अवलोकन और असहभागी, अर्ध सहभागी। दूसरा है नियंत्रित अवलोकन, कंट्रोल्ड Observation. इसमें क्या होता है, या तो जो घटना घटित हो रही है उसको नियंत्रित करेंगे, या फिर अवलोकनकर्ता खुद को नियंत्रित करेगा। खुद को नियंत्रित कैसे करेगा वो भी हम अभी चर्चा करेंगे। एक है सामूहिक अवलोकन, इसमें जो अवलोकन करता है वो अकेला नहीं होता है, दो या दो से अधिक अवलोकन लोग मिलकर एक साथ अवलोकन करते हैं, तो ये मुख्य प्रकार है। अब इसको जो नियंत्रित और अनियंत्रित है उसको अलग-अलग रूपों में हम व्याख्या कर सकते हैं, व्यवस्थित और अव्यवस्थित। जो नियंत्रित होता है वो क्या होता है? व्यवस्थित होता है, और जो अनियंत्रित है वो क्या है? अव्यवस्थित होता है। संरचित और असंरचित, जो नियंत्रित होता है वो क्या होता है? संरचित होता है। जो अनियंत्रित होता है वो क्या है? असंरचित होता है। स्वाभाविक और अस्वाभाविक, तो ये जो अनियंत्रित होता है वो स्वाभाविक होता है, जो नियंत्रित होता है वो अस्वाभाविक होता है। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष, और गुप्त एवं प्रकट अवलोकन। तो ये ऐसे नाम दिए गए हैं आपकी सुविधा के लिए ताकि समझ सको, दोनों में अंतर कर सको। अब हम बात करते हैं कि अवलोकन है वो कितने प्रकार के होते हैं। तो अवलोकन को हमने मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा, नियंत्रित अवलोकन, सॉरी अनियंत्रित, नियंत्रित अवलोकन और समूह या सामूहिक अवलोकन। अनियंत्रित को तीन भागों में सहभागी, असहभागी, अर्ध सहभागी और इसको घटना पे नियंत्रण और अवलोकनकर्ता पर नियंत्रण और फिर सामूहिक। तो पहले हम बात करते हैं अनियंत्रित अवलोकन की। किसकी? अनियंत्रित अवलोकन की। इसमें घटनाओं पे नियंत्रण नहीं होता है। अनियंत्रित यानी घटनाओं पे या अनुसंधानकर्ता पे किसी प्रकार का कोई नियंत्रण नहीं होता है। इस प्रकार का अवलोकन तभी किया जा सकता है जब घटनाएं हैं वो घटित हो रही होती है। जहोदा एवं कुक ने इसे असंरचित अवलोकन कहा है। किसने कहा? जहोदा एवं कुक ने। असंरचित गुड्डे एवं हार्ट ने इसे साधारण अवलोकन कहा है। इसे अनौपचारिक, स्वतंत्र और अनिर्देशित अवलोकन भी कहा जाता है। ये इसके तीन नाम हैं। अनौपचारिक यानी किसी प्रकार की कोई फॉर्मेलिटी नहीं की जाती है। स्वतंत्र होता है कि जैसी क्रियाएं हो रही है वो हो रही है। अनिर्देशित हम उन चीजों को निर्देशित नहीं कर रहे हैं, जैसा स्वाभाविक हो रहा है वो हो रहा है। स्वाभाविक भी इसको कह सकते हैं, प्रत्यक्ष इसको कह सकते हैं। तो ये मुख्य रूप से अनियंत्रित है। अब हम बात करते हैं कि अनियंत्रित के अंदर कौन कौन से अवलोकन आते हैं। पहला है सहभागी अवलोकन। क्या होता है? सहभागी, पार्टिसिपेंट Observation. जब तक आप किसी चीज में पूर्ण सहभागी नहीं होते हैं तब तक वो चीज अच्छे तरीके से हम जान नहीं पाते। अगर किसी चीज को अच्छे तरीके से जानना है तो पूर्ण सहभागिता जरूरी होती है। सहभागी होना उसका जरूरी है। अभी आप ये क्लास देख रहे हो, अगर पूर्णतः आप सहभागी नहीं हो ना मेरे साथ, तो आप इस चीज को उतना नहीं अच्छे तरीके से क्लियर नहीं कर पाओगे, इसका इतना अच्छे तरीके से अवलोकन नहीं कर पाओगे। लेकिन यहाँ सहभागी का थोड़ा सा अलग अंतर है। सहभागी अवलोकन यानी पार्टिसिपेंट जो Observation है, ये सबसे पहले लिंडमैन ने प्रस्तुत या इस शब्द का प्रयोग किया था सहभागी अवलोकन का। देखो, सहभागी अवलोकन तो पहले भी होते आ रहे हैं, लेकिन सहभागी अवलोकन शब्द का जो पहली बार प्रयोग किया वो लिंडमैन ने अपनी पुस्तक सोशल डिस्कवरी में किया। किसमें किया? सोशल डिस्कवरी में 1924 के अंदर। ये प्रश्न भी परीक्षाओं में बार बार पूछा गया है कि सहभागी अवलोकन का प्रथम बार है वो प्रयोग किसने किया।
तो ये प्रश्न है वो कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। होवार्ड एवं लिपले ने भी छोटे स्तर पे इससे पूर्व ही 1924 से पहले ही अवलोकन है वो सहभागी किया है, लेकिन शब्द का प्रयोग है वो लिंडमैन ने किया है। तो प्रश्न आ जाए कि किसने दी अवधारणा, किसने दी, कि ये किसी और ने है, चीजें तो बहुत पहले से होती आ रही है, लेकिन सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया वही उसका जनक माना जाता है। आगे है रिवर्स ने इसको गहन क्षेत्रीय कार्य कहा है। क्या कहा है रिवर्स ने इसको, सहभागी अवलोकन को क्या कहा है? गहन क्षेत्रीय कार्य, गहनता के साथ क्षेत्रीय कार्य करना। इसमें क्या होता है, सहभागी यानी भाग लेना। जो भी समूह होता है, क्षेत्र होता है, तो उसमें अवलोकन करता समूह का सदस्य बनकर अध्ययन करता है, अवलोकन करता है, यानी सदस्य का, सॉरी, समूह का सदस्य बनना। सामान्य जीवन में वो एक सदस्य के रूप में उस समूह का सदस्य बनकर ही अवलोकन करता है। मोजर ने इसे व्यक्ति प्रधान विधि कहा है। क्या कहा है? व्यक्ति प्रधान विधि, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है कि व्यक्ति ही महत्वपूर्ण होता है। तो व्यक्ति प्रधान विधि है मोजर ने कहा, रिवर्स ने इसे गहन क्षेत्रीय कार्य कहा, और मेलोवंस्की महोदय सहभागी अवलोकन के सबसे बड़े हस्ताक्षर हैं। पीवी यंग ने क्या कहा कि सहभागी अवलोकन में अवलोकनकर्ता अध्ययन किए जाने वाले समूह के बीच में रहता है। ये परिभाषा दी है पीवी यंग ने। दूसरा है कि असहभागी अवलोकन, नॉन पार्टिसिपेंट Observation. तो इसका सर्वप्रथम प्रयोग है वो 1937 में ब्रिटेन में होरी, सॉरी, जॉन हैरिसन और जॉन मेज ने किया है। इसे अंतर अनुशासन पद्धति भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? अंतर अनुशासन पद्धति भी कहते हैं। सॉरी, ये थोड़ा सा यहां है, ये जो मैं बता रहा हूं इसे अंतर अनुशासन विधि कहते हैं, और ये सामूहिक अवलोकन की बात आ रही है। ये किसको कहते हैं? ये होता है ना तीसरा प्रकार था अपना सामूहिक अवलोकन, सामूहिक अवलोकन। तो अंतर अनुशासन पद्धति है वो किसको कहते हैं? सह सामूहिक अवलोकन को कहते हैं। और इसका प्रयोग 1937 में ब्रिटेन में टॉम हैरिसन और जॉन मेज ने किया। सहभागी अवलोकन का नहीं है, थोड़ा सा ये टाइपिंग है वो यहाँ पे गलत हुई है। तो ये जो अंतर अनुशासन पद्धति है ये किसको कहते हैं? असहभागी को नहीं कहते हैं, सामूहिक अवलोकन को कहते हैं। जैसे कि एस सी दुबे ने समीरपेट गांव का अध्ययन किया था। समीरपेट गांव जो कि अब तेलंगाना में है, पहले आंध्र प्रदेश में था, वहां में एक टीम ले गए थे और उनके हेड कौन थे? उनके हेड थे एस सी दुबे। कौन थे? एस सी दुबे उनके हेड थे। तो उसको क्या कहा है उनको? उनको हम कहते हैं सामूहिक अवलोकन। इसको क्या कहते हैं? अंतर अनुशासन पद्धति को, और इसका सर्वप्रथम प्रयोग हैरिसन ने किया, इसको कहते हैं सामूहिक अवलोकन। अगर हम असहभागी अवलोकन की चर्चा करें, असहभागी अवलोकन की चर्चा करें तो इसमें क्या होता है कि जो अवलोकन करता है, अनुसंधान करता है, वो क्या होता है? सहभागी नहीं होता है। क्या नहीं होता है? सहभागी नहीं होता है। वो एक बाहर दूर से ही बस ऐसे खड़ा हो जाता है और घटनाओं को देखता रहता है। जैसे कि दो लोग झगड़ रहे हैं, अगर सहभागी तो क्या होगा, तो उनके बीच में जाएगा, वो कारण जानने का प्रयास करेंगे, और असहभागी क्या होगा, दूर ही खड़ा रहेगा और देखता रहेगा। और वास्तव में अवलोकन होता ही यही होता है, निरीक्षण करना, Observation करना, यही तो होता है। तो इसलिए रैंडम गोल्ड ने इसे पूर्ण अवलोकन कहा है। क्या है? कंप्लीट Observation इसे ही कहा है। किसको? असहभागी अवलोकन को। तो ये बार फिर मैं दोबारा बता दूं कि ये अंतर अनुशासन पद्धति है, वो इस सहभागी का नहीं है, सामूहिक अवलोकन की बात है वो करते हैं। अब है अर्ध सहभागी अवलोकन। अर्ध सहभागी अवलोकन यानी जो अवलोकन करता होता है वो कुछ घटनाओं में तो सक्रिय भाग लेता है, लेकिन कुछ में वो सक्रिय भाग नहीं लेता है, केवल दूर से देखता है। यानी इसमें सहभागी और असहभागी दोनों का मिश्रण होता है। किसका होता है? दोनों का मिश्रण होता है। गुडे एवं हार्ट ने इसे मध्यवर्ती मार्ग कहा है। क्या कहा है? मध्यवर्ती मार्ग। किसने? गुडे एवं हार्ट ने। क्यों कहा? उन्होंने कहा कि चाहे कितना भी कुछ भी कर लिया जाए, लेकिन पूर्णतः सहभागिता नहीं हो सकती, पूर्णतः सहभागिता हो ही नहीं सकती, क्योंकि समूह का सदस्य बनना बड़ा मुश्किल काम होता है। हम जाएंगे तो पता होगा कि ये तो दूर से व्यक्ति कोई आया है, उस समूह का थोड़ी हो सकता है। तो पूर्णतः सहभागिता नहीं होती, इसलिए मध्यवर्ती मार्ग है वो अपनाया जाता है। यानी कुछ चीजों का सामूहिक अवलोकन किया जाता है, सहभागी किया जाता है, और कुछ का असहभागी किया जाता है। आगे है जो मैं सहभागी की बात कर रहा था ना, ये जो तीसरा प्रकार था अपना, एक बार इस पर चर्चा कर लेते हैं। सॉरी, सहभागिता की जो बात है वो ये है सामूहिक अवलोकन। सामूहिक अवलोकन क्या होता है? नियंत्रित और अनियंत्रित, नियंत्रित और अनियंत्रित अवलोकन का मिश्रण होता है। यह अनेक व्यक्तियों की टीम के द्वारा किया जाता है, जिसका नेता है वो कोई एक होता है। ऐसा एसी दुबे ने किया था। इसे अंतर अनुशासन पद्धति भी कहते हैं। अब आगे है नियंत्रित अवलोकन। क्या है? नियंत्रित अवलोकन, जिसमें घटनाओं को वो है नियंत्रित किया जाता है, अवलोकन उसको कंट्रोल्ड किया जाता है। कंट्रोल्ड है वो कैसे किया जाएगा? कैसे किया जाएगा? अनियंत्रित अवलोकन की जो कमियां हैं उसको दूर करने के लिए किया जाता है। इसे एस सॉरी संरचित क्या कहा जाता है? संरचित अवलोकन भी कहा जाता है। इसमें क्या है, या तो घटनाओं पर या अवलोकनकर्ता पे नियंत्रण स्थापित किया जाता है, टेप रिकॉर्डर के माध्यम से, कैमरे के माध्यम से। गुडे एवं हार्ट ने इसे अन्वेषणात्मक जो अध्ययन है उनके लिए उपयोगी माना है। गुडे एवं हार्ट ने इस विधि को जो अन्वेषणात्मक या जो प्रयोगात्मक होते हैं, तो इसमें क्या किया जाता है कि जिस प्रकार से साइंस सब्जेक्ट है, साइंस की जो रिसर्च है वो लेबोरेटरी में होता है, उसी प्रकार से ये माना जाता है कि सोशल साइंस में भी इस प्रकार से किया जा सकता है, लेकिन ये काफी मुश्किल होता है। घटनाओं पर नियंत्रण, ये दो प्रकार के होते हैं, या तो घटनाओं पे को नियंत्रित किया जाता है तो विशेष परिस्थितियों में निर्मित कर, विशेष परिस्थितियां निर्मित कर, परिस्थितियां ही घटना ही निर्मित की जाती है कि जैसे कि आप जाओगे और जाके उसको ऐसा बोलना, वो आपको किस प्रकार से रिएक्ट करेगा और उसको कितनी थकान होती है, यानी किसी से 10-10 घंटे काम करवाना श्रमिकों से और फिर उनकी थकान का अवलोकन करना और उनकी उत्पादकता प्रभावित हो रही है या नहीं हो रही, उनका अवलोकन करना। तो ये घटनाओं पे नियंत्रण है। अवलोकनकर्ता खुद पे नियंत्रण कैसे करता है कि वो एक अनुसूची लिख लेता है, क्योंकि जब भी वो जाता है तो सारी चीजें उसको याद नहीं रहती है, तो वो एक सूची बना लेता है, उसमें वो फोटोग्राफ नोट कर लाता है, वो डायरी अपने साथ में रखता है, वो कैमरा साथ में रखता है और बाद में भी उन घटनाओं को देखता है कि क्या-क्या कोई चीज छूट तो नहीं गई है। तो इस प्रकार के उपकरणों का प्रयोग किया जाता है, तो वो क्या कहलाता है, अवलोकनकर्ता पर नियंत्रण कहलाता है। अब सामूहिक हम पढ़ चुके हैं, अब दोनों में अंतर क्या है, सहभागी और असहभागी अवलोकन में अंतर क्या है? अंतर क्या है, सहभागी अवलोकन में सहभागिता अधिक होती है, असहभागी में कम होता है। इसमें सहभागी से गहन अध्ययन किया जा सकता है, लेकिन असहभागी से नहीं किया जा सकता। सत्यापन है वो घटनाओं का किया जा सकता है, पूछा जा सकता है। जब सहभागी होते हैं, कोई घटना है उसको घटित हुई, उसके कारणों को जाना, उससे पूछा जा सकता है कि इस घटना के पीछे कारण क्या था। असहभागी में नहीं पूछा जा सकता। सहभागी में धन और समय अधिक खर्च होता है, असहभागी में कम होता है। लेकिन असहभागी अवलोकन है उसमें पक्षपात की संभावना कम होती है। कम क्यों होती है कि जब हम किसी समूह में चले जाते हैं तो फिर वो हमें अपनी मजबूरियां बताते हैं, तो हम फिर उससे उनकी जो मूल्य होते हैं उनसे प्रभावित हो जाते हैं और सही तरीके से अवलोकन है वो नहीं हो पाता है। तो ये दोनों में अंतर है।
तो ये मुख्य मुख्य है वो हो चुके हैं। अब है कि ये प्रक्रिया कैसे होती है, अवलोकन की प्रक्रिया है वो कैसे होती है, क्योंकि वैसे तो हम हर चीज को देखते हैं, लेकिन अवलोकन जब हम सामाजिक अनुसंधान के अंतर्गत करते हैं तब क्या होता है, तब क्या होता है कि उसमें सबसे पहले विषय का चयन किया जाता है और अनुसंधान स्थल का चयन है वो किया जाता है। विषय का और अनुसंधान स्थल का है वो चयन किया जाता है। इसमें फिर होता है कि उस स्थल पे पहुंचना होता है और अपनी भूमिका क्या रहेगी, वो किस प्रकार से सहभागी होगा, अपनी भूमिका ग्रहण की जाती है। फिर आधार सामग्री इकट्ठी की जाती है, तो इसके लिए वो नोट्स बनाए जाते हैं, फिर इनका विश्लेषण किया जाता है और अंत के अंदर प्रतिवेदन भी लिखा जाता है। तो ये अवलोकन की प्रक्रिया है। आगे है अवलोकनकर्ता के गुण भी। अच्छा अवलोकन करता है उसके क्या गुण होने चाहिए। गुण तो होने चाहिए ना सभी के अंदर, बगैर गुणों के तो बात आजकल बनती नहीं है। और गुण भी होने चाहिए और उनको प्रकट भी करना आना चाहिए। तो गुण है, अगर उनका उपयोग यहाँ पे नहीं होगा तो वो काम के नहीं होंगे। आजकल हम जैसे कि देखते हैं, जब आप मार्केट के अंदर जाते हो तो क्या होता है कि जो अच्छा दुकानदार है उसका क्या गुण होता है कि वो अच्छे अच्छे चीजें हैं वो बाहर लगा के रखता है और जो खराब चीजें होती है वो दुकान में होता है। जैसे ही आप सड़क से जा रहे होते हैं तो आप देखकर उनके तुरंत आकर्षित होते हो और दुकान के अंदर घुस जाते हो, और बाद में उनके पास इतनी कला होती है कि वो आपको एक दो पीस तो चिपका ही देंगे। इसी प्रकार से आजकल यूट्यूब पे भी चलता है कि कोई जो यूट्यूबर है वो क्या करता है, अपनी 10-20 क्लासें अच्छी तरीके से तैयार करके सजा धजा के क्या करेगा, आपके सामने प्रस्तुत करेगा। आपको वो अच्छी लगेगी क्योंकि उसके पीछे उनकी बहुत ज्यादा मेहनत की होती है। यानी 100 पीस के तौर पे 10-20 लगेगी, बाद में वो क्लास लगाने क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं कि आजा बेटा, अब अगर तेरे को और ज्यादा क्लासें चाहिए तो अंदर रहा हमारा ये पेड कोर्स है, ये आपको खरीदना पड़ेगा। तो ये गुण है आजकल दुकानदार के, यूट्यूबर के, अवलोकनकर्ता में भी ऐसे गुण होते हैं। जैसे क्या होती है उसमें कुशलता होती है, उसमें प्रशिक्षण भी दिया जाता है कि किस परिस्थिति में किस प्रकार से उनको व्यवहार है वो करना है। जो अनुसंधान विषय है उसकी पूरी जानकारी उसको होनी चाहिए। अवलोकन किनका करना है उनका भी ज्ञान होना चाहिए। कुछ अनअपेक्षित समस्याएं भी आ सकती है, उनसे कैसे निपटना है उसकी समझ होनी चाहिए। अनुकूलन क्षमता होनी चाहिए, लचीलापन होना चाहिए और एक साथ कई चीजों का वो अवलोकन कर सके, ऐसी उसके अंदर क्षमता होनी चाहिए।
अब आगे है कि अवलोकन के अंदर हम किस प्रकार से उसकी विश्वसनीयता को अधिक से अधिक बढ़ा सकते हैं, अधिक से अधिक है वो बढ़ा सकते हैं। तो एक तो पहले पूरी योजना अगर तैयार करें तो अवलोकन अच्छे तरीके से होगा। अनुसूची का प्रयोग किया जाएगा। जब हम अवलोकन करते हैं तो भूल जाते हैं कि हमें किन किन चीजों का अवलोकन करता है, या मान लो हमें पाँच पक्षों का अध्ययन करना है, अगर हमारे पास अनुसूची नहीं होगी, जैसे कि जब हम मार्केट से कोई सामान लेके जाते हैं तब हमें पता होता है कि हाँ ये ये सामान लाना है, लेकिन घर आके देखते हैं तो दो चार सामान है उसमें से नहीं होता है। अगर हम लिस्ट बना के लेंगे तो ये एक दिक्कत है वो नहीं आएगी। प्राकल्पना का निर्माण है वो पहले कर लेना चाहिए। वैज्ञानिक यंत्रों का भी प्रयोग किया जाए तो विश्वसनीयता को और अधिक बनाया जा सकता है। समाजमिति जो पैमाने हैं उनका प्रयोग किया जा सकता है और सामूहिक अगर अवलोकन किया जाए तो और ज्यादा बेटर है, क्योंकि हो सकता है एक व्यक्ति गलती करे लेकिन पाँच सात लोग एक साथ जब अवलोकन कर रहे होते हैं तब, जैसे कि जब भी कोई कंपटीशन होता है तो उसमें चार पाँच जज बिठाए जाते हैं। हो सकता है कि एक ने सही तरीके से चीजों को ऑब्जर्व नहीं किया है, लेकिन चार पाँच लोग गलती नहीं कर सकते। अवलोकन से क्या लाभ होते हैं? तो ये सरल विधि है, सहज विधि है, कैसे भी इसको कर सकते हैं। अनौपचारिक अध्ययन की विधि है, सार्वभौमिक विधि है, प्राकृतिक पर्यावरण के अंदर हो सकती है, प्रत्यक्ष विधि है, सूक्ष्म अध्ययन इससे संभव है, संवेगात्मक परिस्थितियों का भी अवलोकन है वो किया जा सकता है और इससे जो आंकड़े प्राप्त होते हैं वो विश्वसनीय होते हैं। तो ये अवलोकन के लाभ हैं। अब इसके नुकसान क्या है अवलोकन के? इसकी सीमा ये होती है कि ज्ञानेंद्रियों की भी एक सीमा होती है, वो एक सीमा तक ही चीजों को ऑब्जर्व कर सकती है, ज्यादा को नहीं कर सकती। उसके पक्षपात भी आने की इसमें संभावना रहती है कि किस प्रकार से वो घटनाओं को देखता है। इसमें परिस्थितियां होती है वो क्या होती है? अनियंत्रित होती है। क्या होती है? अनियंत्रित होती है। सत्यापन की सुविधा नहीं होती है। एक बार घटना घटित हो गई, देखा तो ठीक, नहीं देखा तो फिर उसका अवलोकन हम नहीं कर सकते। इससे सीमित अध्ययन ही किया जा सकता है और इससे क्या होता है कि उत्तरदाता के व्यवहार में परिवर्तन आ जाता है। उत्तरदाता के व्यवहार में अगर परिवर्तन आ जाता है, जैसे उसको पता चलता है कि उसका अवलोकन किया जा रहा है, उसको ऑब्जर्व किया जा रहा है, तो उसके व्यवहार में चेंजिंग आ जाएगी। जैसे ही हम कहीं जा रहे होते हैं और कोई हमें अगर पता चले कि कोई वीडियो बना रहा है तो हम उसको तुरंत चेंज कर लेते हैं। आलेखन की समस्या है कि जब घटनाएँ घटित हो रही होती है तब तो हम उनको लिख नहीं सकते, बाद में लिखते हैं, बाद में कुछ चीजें याद रहती है, कुछ चीजें याद नहीं रहती है, तो ये समस्या आती है। इससे अधिक समय की आवश्यकता होती है और अधिक धन की आवश्यकता होती है। अब हम बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों पर।
कि किसने कहा इस प्रविधि का प्रयोग तभी किया जा सकता है जबकि अवलोकनकर्ता अपने उद्देश्य को प्रकट किए बिना समूह का सदस्य मान लिया जाता है, ये किसने कहा? तो ऐसा किसका मानना है? ऐसा मानना है गुडे एवं हार्ट का। किनका मानना है? गुडे एवं हार्ट ने कहा कि इसका प्रयोग तभी किया जा सकता है जब अपने उद्देश्य को प्रकट किए बिना, यानी उद्देश्य को प्रकट नहीं करता है फिर भी समूह उसको सदस्य मान लेता है। अगर समूह को पता चल गया कि ये इस उद्देश्य से आया है तो दिक्कत होगी, और अगर वो अपने उद्देश्य को प्रकट कर लेता है तो समस्या होगी। तो उद्देश्य भी पता नहीं चलना चाहिए और समूह का सदस्य भी बनना चाहिए। सहभागी अवलोकन में कौन सा कथन सही है? उत्तर था कौन सा कथन सही नहीं है। सहभागी अवलोकन में, सहभागी अवलोकन में कौन सा कथन है वो सही है? सॉरी, कौन सा कथन है वो सही है? परिस्थितियों का अध्ययन किया जाता है, इस पे नियंत्रण होता है वो कम होता है, नियमों की पालना नहीं होती है। ये तो ऑब्जर्व यानी सभी प्रकार के अवलोकन की विशेषताएं। सहभागी में क्या होता है कि अवलोकनकर्ता स्वयं भागीदार होता है सामाजिक घटनाओं में। प्रश्न नंबर तीन, अवलोकन की विशेषताएं हैं, यानी इनमें से अवलोकन की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं? तो गैर अनुभवजन्य अवलोकन होता ही अनुभवजन्य है, गैर अनुभवता की इसमें कोई बात नहीं है, तो ये इसकी विशेषता नहीं है। वैज्ञानिक होता है, प्रत्यक्ष विधि है, निष्पक्ष विधि है, तो दो, तीन और चार इसकी विशेषताएं हैं। सहभागी अवलोकन तथा साक्षात्कार का प्रयोग कर व्यक्तियों के प्रत्यक्ष अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इस प्रकार सहभागी अवलोकन से जब व्यक्तियों का अध्ययन किया जाता है तो उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं एथनोलॉजी, नर जाति वर्णन, नर जाति वर्णन जैसा कि मेलोवंस्की ने किया था। आगे है कि सहभागी अवलोकन का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो किसने किया बताइए आप, किसने किया? अभी हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था, किसने किया? 1924 में सोशल डिस्कवरी में लिंडमैन ने किया। एन के बोस ने भारत के किस क्षेत्र में व्यापक क्षेत्रीय कार्य किए? तो पूर्वोत्तर भारत में। पूर्वोत्तर भारत में वैसे इन्होंने ओडिशा के अंदर भी क्षेत्रीय कार्य है वो किए हैं। किसने सहभागी अवलोकन से जेलों का अध्ययन किया? इंग्लैंड की जेलों का अध्ययन किया, किसने किया? जॉन हावर्ड ने किया। किसने किया? जॉन हावर्ड ने किया। तो ये आज की क्लास हमारी समाप्त होती है। कल हम इंटरव्यू के बारे में चर्चा करेंगे। मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि आगे किस प्रकार से तैयारी करने वाले हैं। अभी तीन या चार टॉपिक के अंदर हम रिसर्च को समाप्त करने वाले हैं। उसके बाद में ए, कुछ थिंकर्स बचे हुए हैं उन पे चर्चा करेंगे, और बाद में हम जो मॉडर्न थिंकर है उन पे आएंगे।
तो thanks for watching this video, और प्लीज़ अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें, ये बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि जब भी कोई क्लास आती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। हाँ, लाइक ज़रूर करना, लाइक बहुत कम आ रहे हैं, लाइक करने में आपका क्या जाता है, उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि हाँ बच्चे हैं वो क्लासेस को लाइक कर रहे हैं। तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। आपने इतने प्रेम से मुझे सुना, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।